नमस्कार फिरा 24 नियोज में आपका स्वागत है मैं पोजा के अंसारी मैरेज हाल में आग लग गई आग की वज़े से मैरेज हाल को भी काफी नुकसान हुआ हलाकि रहात की बात यह है कि साथ से में किसी के हता हतोने की खबर नहीं है जबकि मैरेज हाल मिल आग लगी तो वहाँ बड़ी संख्या में लोग मौजूद थे वाइरल वीडियो में दिख रहा है कि मैरेज हाल में भयानक आग लगने के बावजूद वहां मौजूद लोग खाना खाते रहे जादा तोर लोग यहीं चाह रहे थे किसे पहले कि आग और जादा फैले वो खाना खा कर वहां से निकल ले शोसल मीडिया यूजर इन लोगों की आलोचना कर रहे हैं उनका कहना है कि कोई इतना असमविदन सील कैसे हो सकता है गौर तरब है कि मैरेज हाल में लगी आग इतनी भीशर थी कि थोड़ी ही देर में पूरा पंडाल जल कर राख हो गया इस दरान किसी तरह से रेस्क्यू करके दूलहा और दूलन को बचाया गया समय रहते बाकी लोगों को भी वहां से निकाल लिया गया पुलिस अधिकारी ने बताया कि मैरेज हाल में लगी आग को गुझाने में काफी मेहनत लगी फार ब्रिगेट की छे गाड़िया आग उज़ाने में जुटी रही आग उज़ाने में करीब तीन घंटे का समय लग गया हलाके अभी तक पता नहीं लग पाया है कि आग किन कारणों से लगी उन्होंने आगे कहा है कि मैरेज हाल में लगी आग के मामले में जाज शुरू कर दी है इस बाग कि जाज की जा रही है कि आग लगने की घंटना एक हास्ता था या फिर किसी दे ऐसा जान बूच कर किया अगर कोई दोसी मिलता है तो इसके खिलाफ सक्त करवाई होगी कर दोसी मिलता है कर दोसी मिलता है कर दोसी मिलता है झाल झाल तबाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे विडा 24 न्यूज नमशकार खुल गया खुल गया खुल गया आपके शहर में सर्व सुविधा यूगत स्काई रेस्टूरेंट खुल गया वेच नौन वेच भूजन का लुट्फ उठाने के लिए अवश्य पधारे हमारे यहां स्काई स्पेशल थाली के साथ जन्मदिन तिलक इंगेजमेंट रिसेप्शन के लिए हॉल उपलब्ध है ओनलाइन ओर्डर के लिए संपर्क करें 9039033661 पर पता याद रखें स्काई रेस्टोरेंट विश्वे विद्याले रोड लोटस टावर खुटे ही रीवा